देखो, तो जो थर्ड ऑप्टो डायोड है हमारा वो है सोलर सेल। लास्ट क्लास में हमने आपको दोनों ऑप्टो डायोड तो समझा दिए थे, ठीक है। एक था आपका एलईडी और एक था आपका फोटो डायोड, ठीक है। और ये बताया था एलईडी लाइट एमिट करता है, फोटो डायोड लाइट रिसीव करता है, ठीक है। अब आगे ध्यान देना, अब हम बात कर रहे हैं सोलर सेल की। सोलर सेल एलईडी और फोटो डायोड की तरह बायस्ड नहीं होता पीछे से, उल्टा ये तो खुद एक बैटरी है। लेकिन ये बैटरी बनती कैसे है, फैब्रिकेट कैसे करते हैं हम इसको, तो देखो क्या कहता है। Solar cell is basically a PN junction which generate EMF when solar radiation falls on the PN junction. अच्छा, इसका मतलब मुझे इसके ऊपर एक ऐसी विंडो बनानी पड़ेगी जहां पर लाइट पड़े, ठीक है। तो हमने क्या किया, हमने ये एक फिगर देखो एनसीईआरटी ने जो बना रखी है, एक सैंडविच बनाया पीएन जंक्शन का। जो पी साइड है ना उसे जोड़ रखा है हमने पीछे एक मेटलिक कॉन्टैक्ट से, इसे बैक कॉन्टैक्ट बोलते हैं, ठीक है। पीछे पी साइड से हमने किससे कनेक्ट कर रखा है, मेटेलिक कॉन्टैक्ट से, इसे बैक कॉन्टैक्ट भी बोलते हैं। बात ठीक है, कोई दिक्कत? अच्छा, तो ये आपका हो गया बैक कॉन्टैक्ट। ये देखो, तो बैक कॉन्टैक्ट किसका है, मेटल का। अच्छा, क्यों लगाया पीछे मेटल, क्योंकि इसी से ही तो मैं कनेक्ट करूंगा। सेल में जो दो चीजें होती है ना जिससे कनेक्ट करना मुझे, वो कंडक्टिंग होनी चाहिए। तो मैंने कहा फिर एक काम करते हैं, आगे भी लगा देते हैं फ्रंट कॉन्टैक्ट, यहाँ पे, यहाँ पे भी मेटल लगा देते हैं। अगर मैं यहाँ पे ही मेटल लगा दूं, पीछे ही मेटल लगा दूं, तो सनलाइट कहाँ से आएगी? अगर मैं आगे भी इतना बड़ा मेटल लगा दूं, जैसे पीछे पूरी की पूरी पट्टी लगा रखी है, तो सनलाइट कहाँ से आएगी? इसलिए मैंने इसको हटा दिया। इसकी जगह क्या लगाया, इसकी जगह मैंने ये पतली पतली स्ट्रिप्स लगाई मेटल की, ये देखो ये, ठीक है। और इसे फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बोला। तो कोई तुमसे पूछे यहाँ पर इसने पूरी मेटल की पट्टी क्यों नहीं लगाई, ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन क्यों बनाया, तो तुम्हें जवाब देना है ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन बनाने का कारण ये था कि यहाँ पर सनलाइट पड़े, इसको छोड़ के बाकी सारा हिस्सा खाली पड़ा है। कोई तुमसे पूछे कितना एरिया है, तो हम बोलेंगे 15% है, 15%। अब इस 15% को छोड़ के जो बाकी का एरिया है जो एक्सपोज्ड है सनलाइट के आ, सामने, वो है 85%। अब इस 85% सरफेस पे लाइट पड़ेगी, लाइट पड़ेगी तो क्या होगा, ठीक है, आ जाओ।
तीन काम होंगे लाइट पड़ने पर। Generation of EMF by solar cell when light falls on it, it is due to the following three basic process. पहला जनरेशन, दूसरा सेपरेशन, तीसरा कलेक्शन। जनरेशन किसका होगा? इलेक्ट्रॉन और होल्स के पेयर का, ठीक है। सेपरेशन किसका होगा? सेपरेशन होगा इलेक्ट्रॉन और होल्स का, उस इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से। और कलेक्शन किसका होगा? इलेक्ट्रॉन एन साइड पे कलेक्ट होंगे और होल्स पी साइड पे कलेक्ट होंगे। तो दोबारा देखते हैं, जब ऊपर से सनलाइट पड़ी, the generation of EMF, the generation of EMF by solar cell when light falls on it, it is due to the following three basic process. पहला जनरेशन, किसका जनरेशन? जनरेशन इलेक्ट्रॉन्स और होल के पेयर का उस सनलाइट की वजह से। इसका मतलब वो तभी होगा जब सनलाइट, सनलाइट की एनर्जी, एनर्जी का जो बैंड गैप था, है ना, जिसे हम एनर्जी गैप कहते थे, उससे ज्यादा हो। याद करो हमने आपको स्टार्टिंग में बैंड गैप से के हिसाब से बताया था कि एक एनर्जी गैप होता है सेमीकंडक्टर्स में, ठीक है। अब वो SEMICONDUCTOR का जो एनर्जी गैप है उससे ज्यादा होनी चाहिए। मान लो ये एनर्जी गैप है ई, तो सनलाइट से आने वाली एनर्जी जो है वो इससे बड़ी होनी चाहिए, ठीक है, तो ही हमारा काम हो पाएगा, नहीं तो वर्किंग नहीं होगी। चलो ठीक है, अब जरा इधर ध्यान दो। तो हमने बोला generation of electron hole pair due to light, फिर उसके बाद सेपरेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, और वो लाइट की एनर्जी क्या होनी, होनी चाहिए? एनर्जी गैप से बड़ी होनी चाहिए, एनर्जी गैप से बड़ी होनी चाहिए। इसका मतलब आ गया, हमें मिल गया कि हम फैब्रिकेट कैसे करेंगे। अब यहाँ पे मैं जो चीज लगाऊंगा, जो मटेरियल लगाऊंगा पीएन जंक्शन का, मैं ये ध्यान में रख के लगाऊंगा कि वो 1.5 ईवी से ज्यादा हो, ठीक है। अभी नीचे इसी की बात करेंगे। दूसरा, separation of electron and holes due to electric field of depletion layer. अब जो डिप्लीशन लेयर की इलेक्ट्रिक फील्ड है उसकी वजह से इलेक्ट्रॉन और होल्स सेपरेट हो जाएंगे, इलेक्ट्रॉन्स एन साइड पे जमा हो जाएंगे और होल्स पी साइड पे जमा हो जाएंगे। उसको क्या कहते हैं हम? कलेक्शन। तो पहला स्टेप था जनरेशन, दूसरा सेपरेशन, तीसरा कलेक्शन। कलेक्शन किसका होगा? इलेक्ट्रॉन्स का एन साइड पे और होल्स का। देखो, the electrons reach the N side are collected by the front contact and holes reach the P side are collected by the back contact. कहाँ है बैक कॉन्टैक्ट? ये रहा आपका बैक कॉन्टैक्ट। कहाँ है आपका फ्रंट कॉन्टैक्ट? ये रहा आपका फ्रंट कॉन्टैक्ट। तो फ्रंट कॉन्टैक्ट और बैक कॉन्टैक्ट को अगर एन और पी मिल गया तो, और एन और पी का मतलब क्या होता है? नेगेटिव साइड और पॉजिटिव साइड, तो सेल बन गया। सेल में दो ही तो चीज होती है, ठीक है, उनके बीच में पोटेंशियल डेवलप्ड हो गया।
Thus P side become positive and N side become negative side rise a photo voltage, और वोल्टेज डेवलप्ड हो गया, इसका मतलब ईएमएफ जनरेट हो गया, यही तो चाहते थे आप। तो ये कब हुआ? जब सनलाइट पड़ी। कहां पर पड़ी? जो 85% एक्सपोज्ड एरिया था। चलो एक बार फिर से ऊपर चलते हैं। सोलर सेल की definition. Solar cell basically a PN junction which generates EMF when solar radiation falls on the PN junction. It works on the same principle <clears throat> as photodiode except that no external biasing. मैंने बताया था ये किसी बायसिंग पे नहीं काम करता, is applied and junction area is kept much larger. और जो जंक्शन एरिया है वो सोल, सोलर रेडिएशन के लिए काफी बड़ा रखा जाता है, जिससे ज्यादा से ज्यादा सोलर रेडिएशन पड़े और वहां पर इलेक्ट्रॉन और होल्स सेपरेट हो और कलेक्ट हो एन साइड और पी साइड पे। ठीक है, ठीक है। अब वो कहता है यहां पर है क्या, अब P silicon wafer of about 300 micrometer is taken over is taken over which a thin layer of N silicon is grown on one side by the diffusion process. The other side of the PN, P, uh, P silicon is coated with a metal, जिसे हम कहते हैं back contact. On the top of the N silicon layer, the metal finger electrodes is deposit. Metal finger electrodes क्यों डिपॉजिट किए गए हैं? क्योंकि वहां पे पूरा मेटल कांटेक्ट नहीं कर सकते थे, इसका सिर्फ 15% होता है। This act as a front contact. The metallic grid occupies only a very small fraction of the cell area, which is less than 15%, so that the light can incident on the cell from the top. ठीक है, तो ये हो गया आपका किस तरीके का दिखता है सोलर सेल। आगे, when an external load is connected as shown in figure, जब एक एक्सटर्नल लोड लगाया जाता है, अब जरा ध्यान दो, ये रहा आपका पीएन जंक्शन, ये रहा एक्सटर्नल लोड, लोड रजिस्टर। ठीक है, अब देखो डिप्लीशन लेयर इसने कितनी मोटी दिखाई है, ये है आपकी डिप्लीशन लेयर। ठीक है, अच्छा, when an external load is connected as shown in figure, a photo current IL, एक फोटो करंट डेवलप होता है, flow through the load. A typical VI characteristics of a solar cell as shown in figure. अब देखो ये रहा आपका VI characteristic. अब जो VI characteristic है ये क्या बता रहा है, ये कह रहा है कि भैया शॉर्ट सर्किट, ओपन सर्किट यहाँ पे है, शॉर्ट सर्किट यहाँ पे है। ओपन सर्किट में क्या हो रहा है, पोटेंशियल इंक्रीज कर रहा है, पॉजिटिव है।
शॉर्ट सर्किट में क्या हो रहा है, करंट डिक्रीज कर रहा है, नेगेटिव है, ठीक है, करंट डिक्रीज कर रहा है और यहाँ पे इंक्रीज कर रहा है, बात ठीक है गलत है? चलो इधर आ जाओ। Note, note that the VI characteristics of the solar cell is drawn in the fourth quadrant. ये क्वेश्चन आता है कि फोर्थ क्वाड्रेंट में क्यों, क्यों होता है। फोर्थ क्वाड्रेंट का मतलब है कि यहाँ पे करंट लूज होता है, करंट क्या हो रहा है और पोटेंशियल डेवलप होता है। यहाँ पर करंट ये गेन नहीं करता, ठीक है, किसी तरीके की बायसिंग में पार्टिसिपेट नहीं करता। अब देखो यहाँ पे रीजन सुनना जरा, यही रीजन है इसका, पेपर में आएगा तो। This is because a solar cell does not draw current but supply the same load. ये करंट लेता नहीं है, करंट पैदा करता है, ये किसी से फॉरवर्ड या रिवर्स बायस्ड नहीं है, उल्टा ये तो खुद करंट पैदा करता है। सोलर सेल है ना, सेल का मतलब क्या है, जो करंट पैदा करेगा या जनरेट करेगा नहीं, ये लेगा थोड़ी करंट। और करंट जनरेट कैसे होता है, जब इलेक्ट्रॉन्स एन साइड पे और होल्स पी साइड पर सेपरेट होते हैं। सेपरेट कैसे होते हैं, जब ऊपर से सनलाइट पड़ती है, ठीक है, तो उस सनलाइट, वो सनलाइट किस पे पड़ती है, डिप्लीशन लेयर पे। वो डिप्लीशन लेयर किससे, किससे बनी है, पी और एन के जंक्शन से। और पी एन जंक्शन से हम जो हम करंट निकालेंगे वो किससे निकालेंगे, फ्रंट कॉन्टेक्ट में एक लगी हुई मेटल की, अ, फिंगर लाइक प्रोजेक्शन की फ्रिंज, और बैक कॉन्टेक्ट में लगा एक मेटल की पूरी शीट। ठीक, ठीक, अच्छा। अब वो कहता है इसकी फैब्रिकेशन कैसे होगी। मैंने हर चीज की फैब्रिकेशन बताया, अब इसकी देखो ये बनता किस चीज से, किस सामान से बनता है। A semiconductor with a band gap close to 1.5 EV, uh, EV are ideal material for the solar cell fabrication. सबसे बढ़िया कौन सा है, 1.5 ईवी के आसपास का, यानी कि 1.41 हो, 1.53 हो, वो अच्छे होते हैं। Solar cell are made with semiconductor like silicon. अब देखो सिलिकॉन का कितना है, 1.1, और फिर दूसरा कौन सा है, गैलियम आर्सेनिक 1.43, ये और भी अच्छा है, ठीक है, ये और भी अच्छा है, 1.45, ठीक है। आगे अब किस किस बात को ध्यान में रखना है इसकी फैब्रिकेशन में। The important criteria for the selection of a material for the solar cell fabrication are, पहला बैंड गैप बता दिया, 1 टू 1.8 होना चाहिए, ठीक है, 1.5 के बाद सब पास सबसे बेस्ट होगा। हाई पोटेंशियल एब्जॉर्प्शन, अच्छा उसमें खासियत होनी चाहिए कि लाइट ज्यादा से ज्यादा एब्जॉर्ब करे। तीसरा इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी, अच्छा वो कंडक्ट ही नहीं करता, बहुत बढ़िया सोलर सेल है, बस वो ना अपनी इलेक्ट्रिसिटी किसको देता नहीं है, तो तुम कहोगे भैया इसका अचार डालेंगे हम। चौथा availability of the raw material, उसका रॉ मटेरियल आसानी से मिल जाए। अब तुमने कभी सुना होगा सोलर सेल लगा लो, वो कहेंगे भैया क्यों, वो हम लगाते इसलिए नहीं क्योंकि वो महँगा आता है, है? और दूसरा सारे दिन सनलाइट नहीं आती। अगर सस्ता है, कोई कहे भैया मैं 200 रुपए का सोलर सेल दे दूँगा आपको, तो, तो आप कहोगे भैया सही है, बढ़िया चीज है तो, है ना, क्योंकि वो तो सारे साल सारी जिंदगी चलेगा। कॉस्ट, अगला, note that sunlight is not always required to the solar cell.
अब वो कह रहा है सनलाइट जो है वो हमेशा नहीं चाहिए होती सोलर सेल को। <clears throat> Any light with photon energies generate, sorry energies greater than the band gap will do so. तो कोई सी भी लाइट हो जिसका बैंड गैप इससे ज्यादा हो वो ये जनरेट कर सकती है। ठीक है, बस आगे चलते हैं। अब इस क्वेश्चन को देखो, कह रहा है सिलिकॉन और गैलियम आर्सेनिक क्यों प्रेफर किए जाते हैं सोलर सेल बनाने के लिए। तो सोलर सेल के लिए अगर हम ग्राफ देखें तो इंटेंसिटी का ग्राफ सबसे ज्यादा आता है 1.5 ईवी के आसपास। ठीक है, देखो the maxima is near 1.5 EV for photo excitation H nu. हाँ, तो ये वाली बात तो बता दी मैंने आपको 1.5 ईवी वाली। अब फॉर फोटो एक्साइटेशन जो एच न्यू है वो हर हाल में एनर्जी गैप से बड़ा होना चाहिए। Hence the semiconductor with band gap 1.5 और उससे <clears throat> कम are likely to have better solar conversion efficiency. Silicon का 1.1 होता है जो उससे कम है, अच्छी बात है, और गैलियम का ऑलमोस्ट 1.5 के आसपास होता है गैलियम आर्सेनिक का। ठीक है, अब आप कहोगे पीछे लिखी थी इसकी वैल्यू 1.43 और यहाँ लिखी है 1.53, तो उसके लिए परेशान मत होना। यहाँ पर मैंने आपको एक बार पहले ही बताया था गैलियम और आर्सेनिक की रेशियो में फर्क होता है, एक एक्स है तो एक वन माइनस एक्स, तो उसके चेंज होने की वजह से इनकी वैल्यू थोड़ी बहुत चेंज हो सकती है। और सोलर सेल अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग कंडीशन के हिसाब से रखे जाते हैं। ठीक है, तो उस हिसाब से अलग-अलग है। जैसे मान लो आप कहो कि हीटर के लिए या किसी और चीज के लिए सोलर सेल बनाना है तो वहां ज्यादा चाहिए करंट, ठीक है, कहाँ पे करंट ज्यादा चाहिए, कहाँ वोल्टेज कम चाहिए, इन सब के हिसाब से सोलर सेल बनाए जाते हैं। आगे अब देखो, gallium arsenic is better than the silicon because of its relatively high absorption efficiency. ये लाइट ज्यादा एब्जॉर्ब करते हैं, ज्यादा एब्जॉर्ब करेंगे तो एनर्जी ज्यादा मिलेगी इनको सोलर की, सोलर की एनर्जी ज्यादा मिलेगी तो ज्यादा करंट पैदा करेंगे। If we choose a material like cadmium का सल्फाइड या कैडमियम का सेलेनियम, तो हमें एनर्जी गैप 2.4 के आसपास मिलेगा। We can use only the high energy component of the solar cell for the, बस यहीं तक करो इसको, इसके आगे जाने की जरूरत नहीं है, यहाँ तक हो गया आपका आंसर। ठीक है, इसमें मेन पॉइंट ये था और ये एब्जॉर्प्शन। ठीक है, आपको ये दोनों हाईलाइट करने हैं जब भी आपका क्वेश्चन आएगा ये। ठीक है, तो यहाँ पे आपका सोलर सेल वाला।